हलो स्टूरेंस आज के इस वीडियो में मैं आपको कीबोर्ड के बारे में कुछ इंफॉमिशन्स तोंगा कि अक्टिव क्या है किसलिए यूज होता है उसके आवास कैसी होती है उसके नेम्स क्या है वह सब कुछ चुलेट स्टार्ट वैसे उक्टेव इसे करें बारा किस का एक पुरा का पूरा एक सैट रहता है यह यह पूरा का पूरा एक सैट हो गया जिसे हमें ऑक्टेव बोलते हैं जिसमें बारा कीज आती है उसके बाद में यहां पे भी आप देख सकते हो, यहां से लेकर के यहां तक, Octave No.1, Octave No. 2, Octave No. 3, Octave No. 4, Octave No. 5, तो टोटल इस कीबाड के अंदर 5 ओक्टेवस है और हर एक ओक्टेव की 12 होती है और हर एक ओक्टेवस के नेम्स भी रहते हैं जैसे कि अब देखे तो कोई भी अगाना अगर हम कोई भी अगर गाना हम अगर हम प्ले करते हैं तो गाना वैसे तो basically middle octave से ही शुरू होता है जैसे कि अगर मैं भी बातचित कर रहा हूँ तो अभी यह lower octave होगया और यह middle octave होगया यहां से यहां तक सी मिडल octave यह lower octave यह upper octave यहां से यहां तक है मिड़ियु से लेकर के लूपर डूपर लूपर उ से रहते है कि उसमें आवाज एक्दम नीची रहती है एक दम नीचे से मतलब ही किसे के साथ बातचीत करना या तो एक दम दिरी हो अवाज में गानाको या और घूत फे आपन एगर आप किसी के उपर मतलब चिला रहे हो या तो फिर की गाणिये उसे आपर ऑक्टेव में गए जाते हैं और सो मिडल ओक्टेव, लूबर ऑक्टेव, एड अपर अप्टेव इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में आपको इसके सारे नोर्स बताऊँगा कि इसके नेम्स क्या हैं, उसको कैसे रिफर करना है, everything else, okay, thank you.